देश और प्रदेश में कोरोना के अलर्ट के बीच खंडवा में हड़ताल कर रहे संविदा स्वास्थ्य कर्मियों का अनोखा प्रदर्शन देखने को मिला है। हड़ताल के नौवें दिन संविदा स्वास्थ्य कर्मियों ने पीपीई किट पहनकर रैली निकाली और नारेबाजी की। इन्होंने मांगों के समर्थन में मानव श्रृंखला भी बनाई। इसी पर देखिए खास रिपोर्ट। नेशनल हेल्थ मिशन यानी कि एनएचएम के संविदा स्वास्थ्य कर्मी नौ दिन से हड़ताल पर हैं। ये कभी सुंदरकांड कर सरकार की सद्बुद्धि की कामना करते हैं तो कभी बाबा साहेब अंबेडकर की प्रतिमा पर पहुंचकर संविधान की याद दिलाते हैं। वहीं अब इन्होंने विरोध का अनोखा प्रदर्शन निकाला है। पीपीई किट पहनकर निकले संविदा स्वास्थ्य कर्मियों ने गांधी प्रतिमा पर माल्यार्पण किया, मानव श्रृंखला बनाकर एकजुटता दिखाई।
आज हमने विरोध स्वरूप मानव श्रृंखला बनाई है, पीपी किट पहन के बनाई है। सर, हम 50 डिग्री टेम्परेचर में पीपी किट पहनकर हमने लोगों की जानें बचाई हैं। आज पीपी किट में इतना अंदर महसूस ऐसा होता है जैसे हम जंग लड़ रहे हैं। इसके लिए हम सीएम साहब ने खुद कोरोना योद्धा भी हमें बताया, सर्टिफिकेट भी दिए, हेलीकॉप्टर से पुष्प वर्षा भी की गई, लेकिन हमारी मांगों को अनदेखा करना ये जायज़ नहीं है। हमारा उनसे क्रमबद्ध निवेदन है कि हमारी मांगों को स्वीकार करें, माने और हम जोर शोर से और इसी ताकत के साथ आगे काम करें। कोरोना में हमने लोगों की जान बचाई है, पूरे दुनिया ने देखा है। हमने अपनी जान देकर भी बचाया है लोगों को, ये पूरी दुनिया ने देखा है। अब यदि कोविड आता है तो हमारी भी, हमारे परिवार हैं, हमारी भी दुनिया है, हमारी भी इच्छाएं हैं, हमें बहुत दबाव में संविदा में काम करना पड़ता है सर। शारीरिक शोषण, मानसिक शोषण हमारे स्टाफों का होता है, आए दिन पेपरों में छपता है। अब इसको हम सहन नहीं करेंगे, हमको नियमितीकरण आप करें, उसके बाद ही कार्य करेंगे, यही हमारी प्रमुख मांग।
संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल की वजह से स्वास्थ्य सेवाएं प्रभावित हुई है। जिला अस्पताल में मरीजों की भीड़ बढ़ रही है तो वहीं स्टाफ कम होने से उपचार में देरी हो रही है।
जी, मैं झिरपा से, मैं वहाँ पे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के रूप में वहाँ पे पदस्थ हूँ झिरपा में। फील्ड में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है क्योंकि मैं नियमितीकरण की मांग लेकर हड़ताल पर यहाँ पर आई हूँ, जिसके कारण स्वास्थ्य सेवा बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रही है। डिलीवरी पॉइंट होने के कारण वहाँ पे जो गर्भवती महिलाएँ हैं उनका प्रसव में बहुत ही ज़्यादा पीड़ा उत्पन्न हो रही है उनको, और वो पीएचसी तक के नहीं आ सकते हैं और डिस्ट्रिक्ट तो बहुत ही ज़्यादा दूर पड़ता है, जिसके कारण वो लोग बार बार मुझे कॉल कर रहे हैं, लेकिन मैं जा नहीं सकती हूँ क्योंकि मैं भी अपनी आधी रोटी के लिए यहाँ पे आई हुई हूँ। रोज़ 100 किलोमीटर से ऊपर पड़ जाता है मुझे, लेकिन रोज़ अप डाउन कर रही हूँ। यहाँ तक कि मेरा एक्सीडेंट हो गया था, उसके बाद भी मैं इस आशा में आ रही हूँ कि मैं नियमितीकरण जरूर होगा।
हड़ताल के चलते लोगों को परेशानी हो रही है। इसी को लेकर सीएमएचओ डॉक्टर शरद हिरणे का कहना है कि व्यवस्था प्रभावित हुई है, जिनके विकल्प को तलाशा जा रहा है।
विगत पंद्रह तारीख से हमारे यहाँ पर जिला चिकित्सालय और जिला खंडवा में जो संविदा कर्मचारी हैं, जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत कार्यरत हैं, जिसमें चिकित्सक हैं, स्टाफ नर्सेस, एएनएम और अन्य विधाओं के लोग हैं, वे सभी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं।
और चूँकि उनके द्वारा पूर्व में भी सूचित किया गया था कि वो अपनी मांगों को लेकर, विशेषकर दो मांगे हैं जो नियमितीकरण एवं जो उनकी तनख्वाह है उसमें बढ़ोतरी के संबंध में ये हड़ताल हो रही है। तो इसके कारण जो हमारे फील्ड में जो राष्ट्रीय कार्यक्रम होते हैं, जैसे टीकाकरण है, गर्भवती माताओं की जांच है तथा अन्य गतिविधियां हैं, वो थोड़ा प्रभावित हुई हैं और जिसके लिए हमारे द्वारा प्रयास किया जा रहा है कि वो गतिविधियां सुचारू रूप से चले। इसीलिए हमने निर्देश भी जारी किए हैं कि जो कर्मचारी नियमित रूप से कार्य नियमित हैं और कार्य कर रहे हैं, वे अतिरिक्त कार्य करते हुए अपने पुराने टारगेट जो हैं उन्हें पूरा करने के लिए कार्य करें। ये देखने में आया है कि जिला चिकित्सालय में भी जो संविदा कर्मचारी हैं, जो कार्यरत हैं, वो चूँकि हड़ताल पर है, इसलिए कुछ हद तक उनके कार्य जो है वो भी प्रभावित हुए हैं और उसकी भी व्यवस्था की जा रही है।
संविदा स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल के दिन लगातार बढ़ते ही जा रहे हैं और स्वास्थ्य सेवाएँ लगातार बिगड़ती जा रही है और सरकार और संविदा स्वास्थ्य कर्मचारियों के बीच का यह द्वंद्व कब खत्म होगा, यह तो वक्त ही बताएगा। लेकिन कोरोना की फिर से एंट्री के बीच यह विवाद नहीं सुलझा तो फिर स्वास्थ्य सेवाएँ पटरी पर लाना मुश्किल होगा। Bureau report, MP news, Khandwa.